हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप SGX NIFTY को देख के ट्रेड कर सकते हैं। SGX NIFTY की अगर हम बात करें तो वहां से हमें काफ़ी हद तक मॉर्निंग में आइडिया मिल जाता है हमारे मार्केट क्लोज होने के बाद भी कि अगले डे मार्केट आपका गैप अप ओपन होने वाला है या फिर रेंज बाउंड ओपन होने वाला है या फिर गैप डाउन ओपन होने वाला है, और उसके बेसिस पे काफ़ी हद तक अपना ट्रेडिंग डिसीजंस हम काफ़ी हद तक एक्यूरेटली बना सकते हैं। तो SGX NIFTY उस डेटा प्रोवाइड करने में हमें ज़्यादा हेल्प करता है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि SGX NIFTY की तरफ से जो डेटा हमें मिलता है और साथ ही साथ जो ग्लोबल मार्केट का डेटा होता है उन सब को देख के हम निफ्टी में कैसे ट्रेड कर सकते हैं उसके ऊपर हम इस वीडियो में डिटेल से बात करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये आपका निफ्टी का चार्ट है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो सेवेंथ ऑफ अक्टूबर दो हज़ार बाईस को जो निफ्टी आपका क्लोजिंग दिया था वो क्लोजिंग दिया था आपका seventeen thousand three hundred fifteen के करीब, यानी हमें स्लाइटली पॉजिटिव क्लोजिंग मिलता हुआ दिखा था। लेकिन उसके बाद ग्लोबल मार्केट में बहुत सारा कुछ चेंजेस हुआ, तो हम देखते हैं कि हमारा SGX NIFTY कहाँ पे क्लोजिंग दिया। फिर हम अपने लिए मंडे यानी टेंथ ऑफ अक्टूबर को नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन आपका ओपन होने वाला है, नेक्स्ट डे मार्केट ओपन होगा, तो उस दिन हमें कैसा ट्रेड सेटअप तैयार करना उन सब के ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हमें SGX NIFTY को देखना होगा। तो चलिए SGX NIFTY को देखते हैं। तो अगर हम SGX NIFTY के क्लोजिंग की बात करें तो ये आपका क्लोजिंग दिया आपका सेवनटीन थाउजेंड के करीब यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिला, यानी लगभग आपका ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट नीचे क्लोजिंग दिया जहां पे हमारा निफ्टी क्लोजिंग दिया, यानी डेढ़ परसेंट के करीब यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिला है। और इस गिरावट के पीछे मल्टीपल फैक्टर है। सबसे पहले यहाँ पे हम ग्लोबल मार्केट को भी देखना चाहेंगे। तो अगर आप यहाँ पे ग्लोबल मार्केट को देखो तो देख सकते हो SGX NIFTY आपका निगेटिव क्यों है, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो है यूएस मार्केट आपका निगेटिव है, यूरोपियन मार्केट निगेटिव है, यानी बेसिकली यूरोपियन और यूएस मार्केट जबरदस्त गिरावट दिखा है। इस गिरावट के पीछे रीजन क्या है वो रीजन भी आपको समझा देते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कमोडिटीज़ को तो crude oil, W T I और ब्रेंट ऑयल दोनों लगभग आपका पाँच परसेंट करीब अपसाइड मूव दिखा है, क्योंकि ओपेक कंट्री की तरफ से ऑयल प्रोडक्शन कट किया गया जो कि मार्केट के लिए बहुत ही ज़्यादा निगेटिव संकेत है। वहाँ से ऑयल प्राइसेस और इंक्रीज होगा और एज ए रिजल्ट आपका इन्फ्लेशन और ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ दिख सकता है। तो ये सबसे बड़ा निगेटिव ट्रिगर्ड है this week market open होने से पहले। साथ ही साथ फेड की तरफ से भी कुछ निगेटिव आने की आशंका जताया जा रहा है और ये चीज़ ग्लोबल मार्केट के लिए तो निगेटिव है ही है, साथ ही साथ हमारे इंडियन मार्केट के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा निगेटिव है। तो इसी सब को देखते हुए हमारा जो SGX NIFTY है वो आपका कहाँ पे ओपन हुआ, सेवनटीन थाउजेंड के करीब ओपन हुआ है और मंडे को आपको इसी के करीब ओपन होता हुआ दिख सकता है। यानी यहाँ पे हमें गैप डाउन ओपनिंग मिलने के चांसेस क्लियर कट दिख रहे हैं। तो यहाँ पे हमने S G x Nifty को देखा और साथ ही साथ ग्लोबल डेटा को देखते हुए हमने क्या देखा कि मंडे को हमारा मार्केट गैप डाउन ओपन होगा, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे अब हम तैयारी करते हैं कि मंडे को हम अपना ट्रेड सेटअप कैसे तैयार करना है। तो यहाँ पे हम पहले कंडीशन के ऊपर बात करते हैं, अगर मार्केट आपका गैप डाउन ओपन होता है और उसके बाद क्या कुछ हो सकता है। तो सबसे पहले जो हमने आपको बताया था, एक हमने बताया था आपको गैप डाउन और गैप अप वाला ट्रेडिंग स्ट्रेटजी, जिसके बेसिस पे बहुत सारे लोग ट्रेडिंग करके अच्छा खासा प्रॉफिट भी बनाए, तो इसके बेसिस पे भी आप प्रॉफिट बना सकते हैं। तो हमारा गैप अप और गैप डाउन वाला ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्या है वो समझने की जरूरत है। तो सबसे पहले हम जब भी मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, पहला कैंडल का जो भी लोएस्ट पॉइंट है उसको हम मार्क कर लेंगे, उसको हम वर्चुअल एस एल के रूप में ट्रीट करेंगे और देखेंगे कि इसके बाद अगर बायर्स इंटरेस्टेड हुए या फिर ये हमारा एस एल हिट नहीं हुआ है तो फिर यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। उसके बाद देखिए अगला कैंडल भी आपका जबरदस्त पॉजिटिव ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, तो तीसरा कैंडल के करीब यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री करेंगे और ये कैंडल का लोएस्ट पॉइंट हमारा एस एल बन जाएगा, क्योंकि इसको अगर हम एस एल के रूप में रखते हैं तो हमारा रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में नहीं होगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशंस करेंगे और हमारा एस एल ये बन जाएगा। अब इस पॉइंट का हमारे पास कोई काम नहीं है, तो यहाँ पे हम जो एंट्री ले रहे हैं वो हम ले रहे हैं सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के आसपास, जो हमारा एस एल बनता हुआ दिख रहा है वो सेवनटीन थाउजेंड एट फिफ्टी के आसपास ले सकते हैं, यानी फिफ्टी पॉइंट का हमारा एस एल बनता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे हम जो टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे, पहला होगा हमारा एटीन थाउजेंड का टारगेट प्राइस, दूसरा होगा हमारा एटीन थाउजेंड फिफ्टी और फिर तीसरा होगा एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड। इन तीन टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे हम ग्रेजुअली जा सकते हैं। तो देखिए उसके बाद प्राइस आपका ऊपर गया और ऑल the way ये कहाँ तक गया, अगर हम इसके हाईएस्ट पॉइंट की बात करें, क्योंकि सेम डे हमें यहाँ पे प्रॉफिट बनाना है, एटीन थाउजेंड एटी के आसपास गया है, यानी यहाँ पे हमारा पहला टारगेट प्राइस हिट कर दिया, दूसरा भी हिट कर दिया, तीसरा हिट नहीं किया, यानी लगभग फ्यूचर्स में हमें डेढ़ सौ पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख रहा है अगर हम इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करते हैं तो। उसके बाद अगर हम ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं और यहाँ पे अगर हम सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड जो कि आपका एट the money इस कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं या फिर इन the money कोई भी कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं, तो यहाँ पे आपको अस्सी से हंड्रेड पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से ऑप्शंस में भी मिलता हुआ दिख जाता है। तो इस तरीके से इसके बेसिस पे हम ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हैं, फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हैं और इंट्राडे में भी हम ट्रेड कर सकते हैं इस स्ट्रेटजी को यूज करते हुए। अब दूसरा कंडीशंस क्या हो सकता है, मार्केट यहाँ पे हमारा गैप डाउन ओपन हुआ, तो यहाँ पे भी हम पहले सेम स्ट्रेटजी को अप्लाई करेंगे, इसके लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेंगे। अब अगला कैंडल आपका रेड कैंडल फॉर्म किया जो कि इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक कर दिया, मतलब यहाँ पे हमें कहीं से भी बायर्स एक्टिव होते हुए नहीं दिख रहे हैं। तो यहाँ पे अब हम क्या फाइंड करेंगे, हम सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। तीसरा कैंडल जैसे आपका रेड ओपन हुआ, हम यहीं पे क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ये मेरा एस एल बन जाएगा और उसके बाद हम इस निगेटिव मूव से अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम देखें तो हमने जो सेल साइड की तरफ एंट्री लिया था वो सेवनटीन थाउजेंड सिक्स ट्वेंटी के आसपास एंट्री लिया था और हमारा टारगेट प्राइस बनेगा सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के करीब। और देखिए ये ऑल the way नीचे साइड की तरफ आया सेम डे और जो लोएस्ट पॉइंट बनाया सेवनटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी के आसपास बनाया। तो यहाँ पे जो हमारा लगभग एक सौ बीस पॉइंट का टारगेट प्राइस था वो आसानी से हिट हो जाएगा। अगर हम फ्यूचर्स की बात करें तो ऑप्शंस में अगर हम यहाँ पे सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड या फिर सेवनटीन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी के पुट ऑप्शंस को अगर हम यहाँ पे बाई करते हैं तो यहाँ पे भी मुझे आसानी से लगभग अस्सी पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप ऑप्शंस और फ्यूचर्स में भी और इंट्राडे ट्रेडिंग में भी आसानी से आप प्रॉफिट बना सकते हैं based on gap down market में ये दो सिचुएशन को देखते हुए। और मंडे को भी अगर ये दो सिचुएशन में से कोई भी आता है तो आप यहाँ पे इसके बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ कैंडल्स के बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे, यहाँ पे हम एक डेटा का भी हेल्प लेंगे और उसके बेसिस पे यहाँ पे जो हम ट्रेड इनिशिएट कर रहे हैं यहाँ पे हमें और ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलता हुआ दिखेगा और हम और एक्यूरेटली ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। डेटा में जो हम हेल्प लेंगे वो ओ आई का हेल्प लेंगे और चेंज इन ओ आई का हेल्प लेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे हम काफ़ी हद तक ऑप्शन चेन का भी मदद लेंगे और ऑप्शन चेन के साथ साथ यहाँ पे हम पी सी आर के डेटा, पी सी आर रेशियो का भी हम हेल्प लेंगे। तो ये सारा डेटा आपको ईजिली फ्री में कहाँ पे अवेलेबल है, चलिए उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। तो ये सारा डेटा जो आपको देखने को मिलेगा वो आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ये सारा डेटा आपको आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ओपन इंटरेस्ट दिख जाएगा, साथ ही साथ चेंज इन ओपन इंटरेस्ट दिख जाएगा। यानी अगर आपका ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हो रहा और उसके साथ साथ प्राइस भी इंक्रीज हो रहा, मतलब यहाँ पे जो बायर्स हैं वो मार्केट में एंट्री कर रहे हैं और गैप डाउन के बाद अगर बायर्स एंट्री कर रहे हैं तो आप वहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हो रहा और प्राइस नीचे जा रहा, that means तो यहाँ पे सेलर्स एंट्री कर रहे हैं, मतलब गैप डाउन के बाद अगर ऐसा हो रहा है मतलब प्राइस आपका और नीचे साइड की तरफ जा सकता है, तो यहाँ पे आप सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे आप ओपन इंटरेस्ट और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट का भी मदद ले सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप पंद्रह मिनट बिल्डअप पे जा सकते हैं, जहां पे आपको लाइव मार्केट डेटा के जरिए बताया जाएगा कि कब आपका लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है, कब शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है, कब शॉर्ट कवरिंग हो रहा है, कब आपका लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रहा है। और ये सारा डेटा आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आसानी से अवेलेबल है। अगर आपका डीमैट अकाउंट धन में है तो ये सारा डेटा का एक्सेस आप आसानी से कर सकते हैं, नहीं है तो आप ओपन कर सकते हैं, फ्री में यहाँ पे ओपन हो जाता है, कोई एक्स्ट्रा चार्जेस आपको पे करने की जरूरत नहीं है। ये सारा डेटा का एक्सेस आप फ्री में ले सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना धन में ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट फ्री में ओपन कर सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ऑप्शन चेन भी मिल जाएंगे, जहाँ पे आपको काफ़ी एडवांस डेटा बताया जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको पी सी आर रेशियो खुद से कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिकली दिया हुआ है। तो अभी P C R ratio one point two five के करीब है। अगर मार्केट गैप डाउन होता है ये पीसीआर रेशियो आपका वन के आसपास आता है, मतलब और ज़्यादा सेलिंग देखने को मिलेगा। लेकिन यही अगर आपका P C R ratio zero point five या जीरो पॉइंट सिक्स के करीब आ जाता है तो वहाँ पे थोड़े बहुत बायर्स एंट्री करते हुए दिख सकते हैं। तो आपको ये सारा डेटा हेल्प करने वाला है कि आगे जो आप ट्रेडिंग डिसीजंस ले रहे हैं वो काफ़ी हद तक सही है या नहीं है, उसको आप वेरीफाई कर सकते हैं, डबल क्रॉस कर सकते हैं, डबल चेक कर सकते हैं इन सारे डेटा के जरिए और अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को और ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये सारा डेटा आपको ऑलरेडी बता दिया, धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में अवेलेबल है, फ्री में अवेलेबल है, फ्री में वहाँ पे डीमैट अकाउंट भी ओपन हो जाता है। तो अगर डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप ओपन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगर है तो ये सारा डेटा कहाँ से एक्सेस कर सकते हैं मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। तो चलिए यहाँ पे हम डिफरेंट एग्जाम्पल पे आते हैं, दूसरे कंडीशंस पे आते हैं, क्योंकि कभी कभी SGX NIFTY आपका क्या बताता है कि मार्केट हमारा गैप अप भी ओपन होने वाला है। जब आपका रेंज बाउंड आता है तो वहाँ पे हम डेली वीडियो में आपको बताते ही रहते हैं कि क्या ट्रेड करना है। सिचुएशन कब खराब होता है, जब हमारा गैप अप या गैप डाउन होता है तब। अगर गैप अप हो गया तो यहाँ पे भी दो कंडीशन होगा कि गैप अप के बाद प्राइस आपका नीचे आएगा, और दूसरा कंडीशन क्या होगा कि गैप अप के बाद प्राइस आपका कंटिन्यूअसली ऊपर साइड की तरफ ही जाता रहेगा। तो सबसे पहला सिचुएशन क्या है कि हमारा जो गैप डाउन वाला स्ट्रेटजी मैंने आपको बताया है कि अगर आपका गैप अप मार्केट ओपन हुआ तो पहले कैंडल के हाई को हमें मार्क कर लेना, ये हमारा वर्चुअल एस एल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। उसके बाद अगर आपका फर्दर सेलर्स एक्टिव हुए और सेलिंग मोमेंटम आया तो दूसरा कैंडल भी देख सकते हैं, यहाँ पे सेलर्स का प्रेजेंस दिखा रहा। उसके बाद हम तीसरा कैंडल ओपन होते हैं हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ये पॉइंट एस एल के रूप में काम करेगा। और उसके बाद हम फर्दर गिरावट देखते हुए देख सकते हैं यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिला, प्राइस आपका ऊपर गया लेकिन हमारे एस एल को हिट नहीं किया है, तो यहाँ पे हम बने रहेंगे और इस तरीके से हम फायदा उठा सकते हैं। और यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं, देखिए हम जो एंट्री ले रहे हैं वो सेवनटीन थाउजेंड एट नाइन्टी के आसपास एंट्री ले रहे हैं, सेवनटीन थाउजेंड एट नाइन्टी के आसपास एंट्री ले रहे हैं, सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाई कर सकते हैं अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो। और ऑल the way यहाँ पे हम सबसे पहले सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, फिर सेवनटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी और सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड, इन सारे टारगेट प्राइस के लिए हम ग्रेजुअली जा सकते हैं। इंट्राडे में अगर हम बात करें तो देख सकते हैं जो हमारा पहला टारगेट प्राइस था सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, उसको इसने आसानी से हिट कर दिया, यानी लगभग मुझे फ्यूचर्स में नाइन्टी पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया। ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शंस में भी आप फिफ्टी पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से गैप अप गैप डाउन का इंडिकेशन हमें कौन दे देगा, SGX NIFTY हमें दे देगा। और ग्लोबल मार्केट के डेटा को भी हम देख लेंगे, वहां से काफ़ी हद तक हमें आइडिया मिल जाएगा कि हमें क्या ट्रेड लेना, फिर हमें अपने मार्केट पे फोकस करना है, फिर हमारा SGX NIFTY का ज़्यादा कोई काम नहीं होगा। आप चाहो तो डाउ जोन्स फ्यूचर का मदद ले सकते हो, लेकिन आप अपने मार्केट को देखते हुए भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा कंडीशन क्या है कि अगर प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ, यहाँ पे पहला ग्रीन कैंडल है, हम इसके हाई को मार्क कर लेंगे, लेकिन अगला कैंडल भी ग्रीन कैंडल है और अगला कैंडल आपका जिस प्राइस पे ओपन हुआ है वही इसका लोएस्ट पॉइंट है, मतलब बायर्स का स्ट्रेंथ कंप्लीटली दिख रहा है। तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। ये पॉइंट हमारा एस एल के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा, क्योंकि एस एल हम यहाँ पे नहीं रखेंगे, क्योंकि यहाँ पे रखते हैं तो रिस्क रिवॉर्ड फेवर में नहीं आएगा। तो यहाँ पे हम जो एंट्री ले रहे हैं बाई साइड की तरफ वो ले रहे हैं सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास। तो यहाँ पे हमारा सेवनटीन थाउजेंड टू फिफ्टी और सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, ये दो हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा लेवल्स को देखते हुए। तो देख सकते हैं all the way seventeen thousand two eighty के लेवल तक गया, तो यहाँ पे हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे, यानी लगभग अस्सी पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा, अस्सी नहीं तो साठ पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाएगा। और ऑप्शंस में अगर आप ट्रेड करते हैं तो ऑप्शंस में भी यहाँ पे हमें लगभग तीस से पचास पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से S G x Nifty से हमें आइडिया मिलेगा कि गैप अप होगा या गैप डाउन होगा, और उसके बाद आप इस तरीके से गैप अप गैप डाउन जो भी कुछ होता है उसके बेसिस पे आप आइडिया निकाल सकते हैं कि आपको कैसे ट्रेड लेना है। और अगर रेंज बाउंड मार्केट है तो जो लेवल्स हम अपने वीडियो में बताते रहते हैं उसके बेसिस पे तो आप ट्रेड कर ही सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे कि S G x Nifty को देखते हुए हम कैसे अपने लिए ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। सो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें, चाहे वो डेली निफ्टी और बैंक निफ्टी एनालिसिस वाला वीडियो या फिर कोई और टॉपिक के ऊपर वीडियो, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।